यहां सिक मोर्तियों के लिए विश्व प्रसिद्ध खजुराहू बारत के हिर्दे मध्यप्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। खजुराहू नाम हिंदी शब्द खजुर से आया है। कहा जाता है कि खजुराहो के संस्थापक राजा चंदर वर्मन ने पूरे शहर के चारों और खजुर के पेड़ लगवाए थे। जिसके कारण इसका नाम खजुराहो पर गया। प्राजीन काल में इसे खजुर पुरा और खजुर वाहिका के नाम से भी जाना जाता था। नौवी से ग्यार्वी सदी के बीच बनाए गए खजुराहो के इन मंदिरों का निर्मान चंदेल सामराज्य काल में किया गया था। 1986 में विश्व विरासत की सूची में शामिल खजुराहो समुह के मंदिरों को तीम भागों में बाटा गया है। जिन में पूर्वी समु, पश्चिमी समु और दक्षणी समुह शामिल है। खजुराहो के सबसे ज्यादा मंदिर पूर्व से पश्चिम की ओर बने हैं। इन सभी मंदिरों को उचे प्लैटफॉर्म पर बनाया गया है। बारवी सदी में कुल मंदिरों की संख्या 85 थी जो 20 किलोमेटर वर्ग के दारे में फैले हुए थे। लेकिन इन में से अब केवल 25 मंदिर ही बचे हुए हैं जो 6 किलोमेटर के दारे में फैले हैं। इन 25 मंदिरों में 10 मंदिर विश्णू के, 8 शिव के, 1 मंदिर सूर्य का, 1 मंदिर 64 योगिनी का, और 5 जैन मंदिर हैं। खजुराहो के इन मंदिर समूहों में सबसे विशालतम ये है कंदारिया महादेव मंदिर, जो अपनी भविता के लिए खासतोर से जाना जाता है। पश्चिमी समूहों के इस विशाल मंदिर का निर्मान महान चंदेल राजा विध्याधरने कराया था। नागर शैली में बने इस शैव मंदिर का निर्मान लगभग 1050 एसवी में कराया गया था। ये पूरा मंदिर उतक्रिष्ट बल्वा पत्थर से निर्मित है। जबकि इसका प्लेटफॉर्म ग्रिनाइट पत्थर से बना है। प्लेटफॉर्म से मंदिर 30.5 मीटर उचा, लगभग इतना ही लंबा और 20 मीटर चोड़ा है। जबकि इसकी कुलूचाई 35.5 मीटर है। क्या आप जानते हैं कि कंदारिया मंदिर को बनाने में किसी भी तरह के चूने या गारा का इस्तिमाल नहीं हुआ है। दरसल इस मंदिर को बनाने में भारी पत्थरों का प्रियोग हुआ है, जिन्हें चूने या गारा से जोडने की बजाए काट कर एक दूसरे पर बैठाया गया है। मंदिर की बाहरी दिवारों पर जहां कुल 646 आकृतियां विराजमान हैं, तो वहीं मंदिर के अंदर 226 आकृतियां बनी हैं। मोर्तियों की ये संख्या यहां बने सभी मंदिरों में सबसे अधिक हैं। लोगों का मानना है कि इस मंदिर में सिर्फ कामुक मूर्तियां पाई जाती हैं लेकिन सच्चाई ये है कि सिर्फ जदी मनुश्य के दहिक जीवन पर आधारित हैं जिन में किसान, संगित अग्य और महिलाओं को दर्शाया गया है इसके मंदब की छटों पर भी पाशाण कला के सुन्दर चित्र देखे जा सकते हैं भारतिय प्राचीन कला प्रदर्शन का सजीव उदाहरन पेश करते इस मंदिर का प्रवेश द्वार कंदरा यानि गुभा के समान प्रतीत होता है यही कारण है कि इसका नाम कंदारिया महादेव मंदिर पड़ा है मैथून मूर्तियों से अलंकरित इस मंदिर के प्रवेश द्वार पर एक भे कामक मूर्ती देखने को नहीं मिलती इसके प्रवेश द्वार की एक खासियत ये भी है कि ये एकल पत्थर से बनी माला से सुसर्जित है मंदिर की विशाल सनरचना खड़ी पहाडी के आकार में है जो मेरू परवत का प्रतीक है ये मंदिर पांच भागो वाली वास्तुकला शैली में डिजाइन किया गया है जिसमें मुख मंडप, अर्थ मंडप, महा मंडप, अंतरालिका और गर्भग्रिह शामिल है इन सभी मंडपों के अपने अपने श्रिंग है जो गर्भग्रिह की ओर बढ़ते हुए मुखे शिखर पर आकर समाप्त होते है ये मुखे शिखर समरस आकरती के 84 लगो शिखरों का सियोजन है ये समरस्ता मंदिर को अनुपातिक सुडौलता प्रदान करती है जिसके चलते मंदिर के आकार में एक विशेश लय देखने को मिलती है भारत की अतिविकसित संस्कृती का उदाहरर पेश करती स्थापत्य की इस विधा के मूल में कारण और आचित्ते चाहे कुछ भी रहा हो ये तो निश्चित है कि उस काल की संस्कृती में ऐसी कला का भी महत्यपून स्थान था तो सोच क्या रहे हैं आप रितम सौंदर्य के प्रतीक खजुराहों को देखने के लिए निकल चलिए मध्यपरदेश की ओर